नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत बना पत्रकारों के लिए सबसे दुनिया में सबसे खतरनाक देशों में से एक, मतलब और भी काफी सारे देश हैं जो खतरनाक हैं और भारत उन खतरनाक देशों में आता है। इसका सिंपल सा मतलब ये हुआ कि भारत में अब जो पत्रकार हैं वो सेफ नहीं है, उनको स्वतंत्रता नहीं है अपनी पत्रकारिता करने के लिए। लोग उनको मार रहे हैं, पुलिस उनको हैरास कर रही है, गवर्नमेंट उनके खिलाफ देशद्रोही के इल्जाम लगा रही है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट उनके खिलाफ चल रहे हैं। तो इन तमाम बातों को हम वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। और भी काफी सारी चीजें हमने ऑलरेडी जो प्रीवियस वीडियो है उसके अंदर हमने देखा था कि भारत में ह्यूमन राइट्स खराब होते जा रहे हैं, भारत में धार्मिक स्वतंत्रता कम होती जा रही है। खैर, अब एक और हो गया हमारे सामने कि भारत में अब पत्रकारिता यानी Freedom of Speech वो भी खतरे में आ गई है। खैर, इन तमाम बातों को बहुत अच्छे से कवर करेंगे। पीडीएफ के लिए आप लोगों को एक इंफॉर्मेशन दे देता हूं कि टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, 3 मई 2020 को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है और इसी अवसर पर रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स इसके द्वारा एक रिपोर्ट निकाली गई जिसका नाम है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक। ओके, ये 20वीं रिपोर्ट प्रकाशित की गई है बॉर्डर्स विदाउट, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा। ये एक पेरिस की संस्थान है। तो यहाँ पर इन्होंने कहा है कि जो भारत है 180 देशों में इसका स्थान यानी भारत का स्थान 150वां रह गया और हम पिछले साल के मुकाबले हमने बहुत खराब प्रदर्शन किया है। हम पिछले साल 142 पे तो थे, लेकिन इस साल हमारी रैंक तो और ज्यादा खराब हो गई है, 150 पे आ गए हैं। अब यहाँ पर काफी सारे ये सोचेंगे कि अरे ये तो ठीक था, हमारे पड़ोसियों का भी तो देख लो, उनका क्या है, उनको देखकर ही खुश हो लेंगे, अगर उनका ज्यादा खराब आया तो हमें लगेगा कि उनसे तो हम सही हैं। खैर, उनकी भी हम चर्चा करेंगे। देखिए, अब बात करते हैं विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस इस विषय के बारे में। देखिए, 1991 में यूनेस्को की जर्नल कॉन्फ्रेंस हुई थी और उसमें रिकमेंडेड किया गया था कि यहाँ पर एक विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाए। और इसके बाद 1993 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की घोषणा भी कर दी थी। अब यहाँ पर दिवस, यह दिवस वर्ष 1991 में यूनेस्को द्वारा अपनाई गई विंडहोक उद्घोषणा को भी चिन्हित करता है। और 1991 में विंडहोक घोषणा एक मुक्त, स्वतंत्र और बहुलवादी प्रेस का विकास से संबंधित है। यानी विंडहोक क्या है तो आप समझ सकते हो कि फ्री, इंडिपेंडेंट और यहाँ पर काफी सारे प्लुरलिस्टिक प्रेस के बारे में ये बताता है।
विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 2022 की जो थीम है वो रखी गई थी जर्नलिज्म अंडर डिजिटल सीज। देखिए इसका मतलब हो जाता है कि आज की डेट में जैसे जर्नलिस्ट हैं उनको ऑनलाइन भी काफी ज्यादा हैरास, ट्रोल किया जाता है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि केवल वो ऑफलाइन ही नहीं बल्कि ऑनलाइन भी उनको अपने जीवन का खतरा है, आ, उनके परिवार के बारे में बहुत गलत बोला जाता है। खैर ये तो हम देखते भी आए हैं। अगर आपके सामने कोई ऐसी न्यूज ली जाए जो आपको अच्छी लगती है, आपको वो विषय अच्छा है और आप उसके समर्थक हैं, तो आप उसकी वाहवाही करेंगे। लेकिन कोई ऐसी न्यूज जैसे आ जाती है आपके सामने जो आपके मन के अकॉर्डिंग नहीं है, तो आप वहां पर उसको डिसलाइक या फिर आप एक मिनट नहीं लगाएंगे कमेंट सेक्शन में बहुत गंदी गंदी गालियां लिखने पे या उसको क्रिटिसाइज करने बजाय ये सोचे कि जो रिपोर्ट या जो न्यूज आपको दिखाई जा रही है वो सही है, उसमें कोई भी बायस्डपन नहीं है, फिर भी आपको लगेगा कि इसके अंदर कोई बायस्डपन आ गया। तो ये चीजें अब धीरे धीरे बढ़ रही हैं, धीरे धीरे क्या बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं। अब इसके बाद बात करते हैं विश्व प्रेस स्वतंत्रता जो इंडेक्स है उसके बारे में। देखिए 2002 से ये जो रिपोर्टर्स सैंस फ्रंटियर्स या फिर रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, ये दोनों एक ही हैं। 2002 से ये काम कर रही है और हर साल अपनी रिपोर्ट ये निकालती है। और ये जो पेरिस में जो स्थित है बॉर्डर्स, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, ये संयुक्त राष्ट्र, यूनेस्को, जो यूरोपीय परिषद हैं, एक फ्रैंको, फ्रैंकोफोनी है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो गए, इनके साथ ये परामर्शी यानी यहाँ पर इनको एडवाइजरी के तौर पर या फिर एक कंसल्टेटिव के तौर पर इनके साथ ये काम करती है। ये एक फ्री या कहेंगे एक एनजीओ है, ये नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है ये, इसके तौर पर ये साथ साथ इनको भी एडवाइस या कंसल्टेट करने का काम करती है। OIF का है 54 फ्रेंच भाषी राष्ट्रों का एक समूह होता है OIF। अब पत्रकारों के लिए उपलब्ध स्वतंत्रता के स्तर के अनुसार यह सूचकांक देशों और क्षेत्रों को रैंक प्रदान करती है कि वहां पर उनको कितनी स्वतंत्रता है। अभी हम जानेंगे कि स्वतंत्रता ये कैसे पैमाने पे मापती है। तो यहाँ पर ये सिर्फ सिर्फ स्वतंत्रता की बात करता है, यहाँ पर ये बात नहीं करता कि पत्रकारिता की गुणवत्ता यानी क्वालिटी कैसी है उसके बारे में ये नहीं बताता। ये सिर्फ और सिर्फ इंडिपेंडेंट यानी फ्रीडम कितनी है प्रेस को, इसी के बारे में बात करेगा। अब यहाँ पर जो इसकी स्कोरिंग है वो इसका क्राइटेरिया क्या है इसके बारे में बात करते हैं। देखिए ये स्कोर देता है 0 से लेके 100 तक। अगर जिसका 100 आया है तो वो सबसे अच्छा है, वहां पर फ्रीडम ऑफ प्रेस जो है, प्रेस की जो फ्रीडम है वो हायर हायर लेवल के ऊपर है। लेकिन जिसका रैंक या फिर रैंक नहीं सॉरी, जिसका नंबर जो है वो 0 आया है वो सबसे खराब है।
अब मूल्यांकन यानी ये इवेल्युएट कैसे करता है क्राइटेरिया। देखिए इसके पांच क्राइटेरिया हैं या कॉन्टेक्चुअल इंडिकेटर हैं जिनके अकॉर्डिंग ये इंडिपेंडेंट या फ्रीडम बताता है प्रेस की, जिसके अंदर आ जाता है पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट, राजनीतिक संदर्भ, एक आ जाता है कानूनी ढांचा यानी लीगल फ्रेमवर्क, एक आता है इकोनॉमिक यानी आर्थिक संदर्भ, एक आता है सोशियो कल्चर यानी सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ, फिर आ जाता है सेफ्टी। इन पांच पैरामीटर के ऊपर ये मापता है कि यहां पर फ्रीडम कितनी है प्रेस को लेकर। अब इसके अलावा विश्व के प्रदर्शन की मुख्य विशेषताएं, देखिए रिपोर्ट से पता चलता है कि ये जो रिपोर्ट आई है ये बताता है कि ध्रुवीकरण होता जा रहा है और ध्रुवीकरण वो भी दो गुना वृद्धि हुई है। ध्रुवीकरण का मतलब ये है कि अगर कोई एक इंसान या फिर कोई एक मीडिया है वो अगर गवर्नमेंट की अच्छाई कर रही है तो सिर्फ और सिर्फ वो अच्छाई ही कर रही है, और एक सिर्फ बुराई कर रही है तो वो बुराई ही कर रही है। यहाँ पर इतना पोलराइज हो गया है ये एक दूसरे की तरफ में, मतलब कोई भी बायस यहाँ पर ऐसा नहीं है कि बिना बायस होके अपनी न्यूज दिखाए, पोलराइज बढ़ता जा रहा है। और यहाँ पर अराजकता के कारण बढ़ी हुई अर्थात मीडिया ध्रुवीकरण देशों के भीतर, देश के अंदर तो है ही, अंतरराष्ट्रीय लेवल के ऊपर भी हमें देखने को मिल जाता है। अब बात करें, देखिए इंडिया पहले 142 था, अब 150 पर हम पहुंच गए हैं। और हमारे आसपास के जो देश हैं इनको देख लेते हैं, ये 146 इस पे पहुंच गए, अफगानिस्तान 156, पाकिस्तान 157, बांग्लादेश 162, चाइना 175, पहले ये 177 था, तो यहाँ पर इसने थोड़ी बहुत प्रगति की है, लेकिन हमने थोड़ा बहुत मतलब हम देखा जाए तो कुछ अपने आसपास के पड़ोसियों से तो ठीक ही है। तो ये देखकर हम खुश हो सकते हैं कि चलो यार आसपास के जो पड़ोसी हैं उनसे तो हम ठीक ही निकले। लेकिन आप यहाँ देखेंगे ना, भूटान में 33 है और यहाँ पर नेपाल 76 रैंक पे है, तो ये काफी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। इवन नेपाल ने तो अपनी जो पहले की रैंकिंग है वो काफी सुधारी है, 106 था लेकिन अब 76 हो गया है, यानी 2021 में काफी ज्यादा, 2021 से लेकर 2022 तक काफी ज्यादा इसने अपनी रैंकिंग के ऊपर काम किया है। अब देशों की रैंकिंग के बारे में बात कर लेते हैं, कौन फर्स्ट आया कौन लास्ट आया। देखिए ये तो देश मुझे लगता है कि फर्स्ट बेंचर है, एक क्लास होती है ना, क्लास में बैठे होते हैं फर्स्ट बेंचर, एक होता है लास्ट बेंचर, तो ये फर्स्ट बेंचर ही है। Norway, Denmark, Sweden, Estonia, Finland, ये तो भैया रहते ही रहते हैं हमेशा टॉप। किसी ह्यूमन इंडेक्स के अंदर बात कर लो या फिर इनकी लिटरेसी के अंदर बात कर लो, ह्यूमन राइट्स के अंदर बात कर लो, ये तो भैया टॉप मारने वाले देश हो जाते हैं। और उत्तर कोरिया यानी नॉर्थ कोरिया, इस बेचारे को तो भैया ऐसा कह सकते हैं कि सबने सबने इसको बुरा दिखाने की कोशिश की है। इसको कहा है कि आप 180 देशों में से लास्ट में आप रहोगे। रूस 155 इस स्थान पे रखा गया। और भारत के पड़ोसी जैसे मैंने आप लोगों को बताई दिया, नेपाल ने 30 अंकों की यानी रैंकिंग में काफी अच्छी इसने वृद्धि की है, बहुत बढ़िया इसने किया है, 76 पर पहुंच गए हैं, 76 पर पहुंच गए हैं।
और बांग्ला जो पाकिस्तान है 157 है, श्रीलंका में 146 है, बांग्लादेश 162 और म्यांमार 176 है और चीन जो है 175 पे। देखिए हमारा देश खराब है पत्रकारिता के लिए इन्होंने कहा है, और ये जो चीन है ये तो बहुत ही खराब है। <laughs> इन्होंने ये बात बोल दी है कि भैया चलो भारत के अंदर पत्रकारिता करना तो खतरनाक है और सबसे ज्यादा खतरनाक तो चीन जैसे देशों के अंदर है। भारत के बारे में बात कर लेते हैं, इतना तो हो गया हमारे सामने। भारत के प्रदर्शन के बारे में बात करते हैं। देखिए परिचय, भारत 2022 में 180 देशों में 142वें स्थान पर रहा। आठ जो हम रैंक है वो और ज्यादा हमारा बुरा हाल हो गया, 150वें में हम पहुंच गए हैं। अब यहाँ पर 2016 में 133 के रैंक पे थे हम, लेकिन बाद में हमने देखा कि धीरे धीरे हमारी रैंकिंग घटती आ रही है। खैर ये कैसे जानते हैं रिपोर्टर्स के, मतलब कि हमारे देश में फ्रीडम कैसे है, कितनी है, तो ये रिपोर्टर से बात करते हैं, वो बताते हैं कि उनको कितना बोलना या कितना लिखने दिया जाता है, उनको कितनी स्वतंत्रता है, या फिर उनके खिलाफ कोई केस कितने चला दिए जाते हैं, या उनको एंटी नेशनल का दर्जा दे दिया जाता है। तो वो ये चीजें बताते रहते हैं कि उनको थ्रेट कितने आते हैं ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन कहीं पर जाते हैं, तो वो सारी बातें जो है वो रिपोर्टर से पता करते हैं और उनके उनके बिहाफ से रैंकिंग डिसाइड करते हैं। अब बात करें रैंकिंग में गिरावट के पीछे के कारण, देखिए पत्रकारों के खिलाफ हिंसा हो रही है, राजनीतिक रूप से पक्षपातपूर्ण मीडिया में वृद्धि होना, यानी मैंने कहा ना एक तरफ जो मीडिया है वो पूर्ण रूप से गवर्नमेंट का समर्थन करते हुए मिलेगी और एक पूर्ण रूप से बहिष्कार करते हुए आपको मिल जाएगी। बीच में सेंट्रल जो बायस, बिना बायस होए जो चीजें करनी चाहिए वो कोई करता हुआ आपको नहीं मिलेगा। तो इसे कहते हैं ध्रुवीकरण। काफी ज्यादा पोलराइजेशन हो चुका है मीडिया के अंदर और फेक न्यूज भी काफी ज्यादा आज की डेट में फैलती जा रही है। और भारत की रैंकिंग में गिरावट के कारण जो है यहाँ पर है सरकार का दबाव। कहा गया है कि भारत जो है वो इंडियन गवर्नमेंट जो है यहाँ पर पत्रकारों के ऊपर काफी ज्यादा दबाव बनाती है, उनको फ्रीडम नहीं देती है अपनी प्रेस करने, मतलब कि रिपोर्टिंग करने की, अपनी आवाज आगे रखने की, अपने थॉट्स एक्सप्रेस करने की, उनको ऊपर दबाव बना के रखती है। साथ ही साथ यहाँ पर बोला गया कि यहाँ पर पॉलिसी फ्रेमवर्क नहीं है, फॉल्ट है उनके अंदर, नीतिगत ढांचे के अंदर दोष पाया गया है। देखिए नीतिगत ढांचा सैद्धांतिक रूप से सुरक्षात्मक है, यानी थ्योरी देखें तो इसका प्रोटेक्टिव है, लेकिन यहाँ पर मानहानि, राजद्रोह, न्यायालय की अवमानना, सरकार की आलोचना करने वाले पत्रकारों के खिलाफ राष्ट्रद्रोह के मुकदमे डाल देना, उन्हें राष्ट्र विरोधी करार कर देना, ये सब चीजें हमें देखने को मिल जाती हैं। और यहाँ पर मीडिया कर्मियों के लिए भारत दुनिया का सबसे खतरनाक देश ऐसे बना कि यहाँ पर बोला गया है कि पत्रकारों के खिलाफ हिंसा हो रही है, पुलिस हिंसा हो जाती है, यहाँ पर इनको पकड़कर जेल में डाल दिया जाता है, राजनीतिक कार्यकर्ता जो है घात लगाकर बैठे रहते हैं, अगर इन्होंने किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ बोल दिया है तो उनको वो पर मारने लग जाते हैं, डेथ हो रही है काफी ज्यादा। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि भ्रष्ट स्थानीय अधिकारियों द्वारा घातक प्रतिशोध सहित सभी प्रकार की शारीरिक हिंसा का सामना करना पड़ता है पत्रकारों को। और एक मुद्दा इन्होंने उठाया है कश्मीर का।
मुझे ये कश्मीर का मुद्दा समझ नहीं आता, हर चीज ह्यूमन राइट्स की आप बात कर लो कश्मीर का मुद्दा उठा के बैठ गए हैं। यहाँ पर फ्रीडम ऑफ प्रेस की बात करेंगे तो कश्मीर का मुद्दा उठा के बैठ गए हैं। ये कह रहे हैं कि यहाँ पर स्थिति जो है वो चिंताजनक बनी हुई है। यहाँ पर पत्रकारों को अक्सर पुलिस या जो यहाँ पर जो आर्मी है, पैरामिलिट्रीज हैं, इनके द्वारा हैरास किया जाता है, परेशान किया जाता है, ये ऐसे आरोप लगा रहे हैं। खैर अब कर भी क्या सकते हैं, रिपोर्ट हमें पढ़नी पड़ जाती है क्योंकि एग्जाम में पूछ लिया जाता है और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पूछा जाता है कि फ्रीडम ऑफ प्रेस के क्या हाल है देश के अंदर। अब देखें भारत में प्रेस की स्वतंत्रता, हमारे संविधान में एक आर्टिकल है 19 जो हमें राइट्स, हमारे फंडामेंटल राइट्स ये कहता है कि हमें भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, यानी freedom of speech and expression हम कर सकते हैं अंडर आर्टिकल 19। अब यहां पर protection of certain rights regarding freedom of speech इस आर्टिकल के तहत दिए गए हैं। देखिए प्रेस, प्रेस की जो स्वतंत्रता है उसको लेकर कोई कानून प्रणाली द्वारा स्पष्ट यहाँ पर कोई लीगल फ्रेमवर्क नहीं है, लेकिन इनको जो स्वतंत्रता दी गई है वो आर्टिकल 19 के क्लोज 1 के और सब क्लोज ए के तहत ही यहाँ पर दी गई है, जिसके अनुसार बाकी के सभी नागरिकों को जो स्वतंत्रता मिलती है अपने अधिकार या फिर कहें कि अपनी थॉट्स एक्सप्रेस करने के, तो यहाँ पर उन्हीं के अकॉर्डिंग प्रेस को भी स्वतंत्रता दी गई है। एक केस काफी ज्यादा फेमस हुआ था, Ramesh Thapar versus state of Madras 1950 के अंदर। सर्वोच्च न्यायालय ने बहुत ही बढ़िया एक जजमेंट यहाँ पर कहा था। जजमेंट क्या इन्होंने कहा था कि देखिए अगर प्रेस की स्वतंत्रता नहीं होगी तो लोकतंत्र यानी डेमोक्रेसी पनप ही नहीं सकती, और ये हकीकत है। आप देखते हैं कि आपके सामने कोई न्यूज आती है, वो काफी टाइम से दबी हुई थी, वो सबके सामने लेकर आते हैं। अरे सरकारें बदल जाती हैं, इतनी बढ़िया जो न्यूज निकालते हैं, इतना वो लोगों जो, जो नेता होते हैं वो छुपा के रखते हैं। अगर जो प्रेस है वही नहीं होगी, कहा जाता है कि फोर्थ पिलर होता है ये डेमोक्रेसी का, तो अगर प्रेस ही नहीं होगी तो कुछ भी हमें पता नहीं चलेगा कि हमारे देश के अंदर क्या हो रहा है, जिससे जो राजनेता है वो अपनी मनमानी करेंगे और लोगों को भ्रम में रखेंगे और देश जो है वो प्रगति करने की बजाय नीचे की तरफ और हो जाएगा। तो यहाँ पर प्रेस की स्वतंत्रता होना बहुत ज्यादा जरूरी है। हालांकि प्रेस की स्वतंत्रता के ऊपर भी देखिए पूर्ण रूप से देखिए कुछ भी नहीं है, एब्सोल्यूट कुछ भी नहीं है। आप बोलेंगे कि आर्टिकल 19 के तहत हमें स्वतंत्रता है अपने विचार, अपने स्पीच की, तो यहाँ पर एब्सोल्यूट नहीं, नहीं है। मतलब कि आपको स्पीच की स्वतंत्रता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप भारत की संप्रभुता, अखंडता यानी सॉवरेनिटी, इंटीग्रिटी, जो देश की जो सुरक्षा है और विदेशों के साथ जैसे हमारे संबंध है, फ्रेंडली जो संबंध है, सार्वजनिक व्यवस्था है, शालीनता है, नैतिकता या फिर न्याय, न्यायालय की अवमानना, मानहानि, किसी अपराध के लिए उकसाना, ये सब चीजें आप नहीं कर सकते हो।
तो कि सिर्फ और सिर्फ आप कहोगे कि हमें संविधान ने या फिर हमके फ्रीडम ऑफ प्रेस है, तो इसके नाम पर आप ये सारी चीजें नहीं कर सकते। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि आज का जो लेक्चर है फ्रीडम ऑफ प्रेस आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा कि हमारे देश के अंदर क्या हालात हैं। और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.